नमस्कार साथियों। साथियों, यदि आपकी ज़मीन पर कोई अवैध कब्जा है या कब्जा संबंधी विवाद है तो आप बिना कोर्ट जाए, बिना पैसा खर्च किए आप कब्जा संबंधी विवाद जो है कैसे सॉर्ट आउट करें, ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा और आदेश भी दिखाऊंगा विद पीडीएफ की, ठीक है, यहाँ पे और सेक्शन 134 भी, ठीक है, दोनों ही आपको दिखाऊंगा। एक चीज़ साथियों मैं आपको और बता दूं, यदि आप कोई कानूनी सलाह लेना चाहते हैं ले सकते हैं, या मान लीजिए उत्तर प्रदेश में आप कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं, उसका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवाना है कि ज़मीन विवादित तो नहीं, वो भी करवा सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया गया है। देखिए, लोगों का जो महत्वपूर्ण सवाल और जो सबसे बड़ी परेशानी होती है वो होती है कि जैसे मान लीजिए ये ज़मीन है, मैं दो तीन तरीके के कब्जा बता रहा हूँ। पहले मैं बता रहा हूँ कि यदि आपका कब्जा है ये और कोई दूसरा बंदा विवाद कर रहा है आके, ठीक है, बी बंदा जो है वो विवाद कर रहा है कि कब्जा हटाओ, विवाद कर रहा है, धमकी दे रहा है, तब क्या करें, ठीक, पहली कंडीशन। दूसरा, अगर मान लीजिए इस ज़मीन पे कोई पचासों साल से, बारह तेरह साल से, पाँच साल से कब्जा किए, तब क्या करें, ठीक है। तो दो, ठीक है, दो ही कंडीशन मैं आपको बताऊंगा साथियों। तो देखिए, जैसे मान लीजिए आपकी कोई एक्स प्रॉपर्टी है, ठीक है, ये मान लीजिए आपकी नींव वगैरह सब कुछ भरी है, लेकिन बी बंदा आके ज़बरदस्ती कह रहा है नहीं हमारी ज़मीन है, हम यहाँ से हटा देंगे। तो आपको क्या करना है साथियों, आपको जाना है एसडीएम के पास और एसडीएम को एक मान लीजिए जो एप्लीकेशन है वो देना है, ठीक है। एप्लीकेशन देना है कि फलाना व्यक्ति विवाद कर रहा है, यहाँ पे कभी भी संज्ञेय अपराध हो सकता है, तो एसडीएम कार्रवाई करेंगे और एसडीएम को पावर भी है। पावर कहाँ है वो मैं आपको बता दूं। सीआरपीसी 145, जहां भूमि जल संबंधी प्रशांति को भंग लेके प्रशांति भंग होने की संभावना है, वहां प्रक्रिया मजिस्ट्रेट को पावर दिया गया है। क्या किसी भी कार्यपालक मजिस्ट्रेट पुलिस अधिकारी की रिपोर्ट यानी कि सूचना पर समाधान हो जाता है कि स्थानीय अधिकता अधिकारकता क्षेत्र के अंदर भूमि जल और सीमाओं से संबंध ऐसा विवाद वर्तमान प्रशांत भंग होना संभव है, तब वह अपना ऐसा समाधान होने के आधारों का कथन करते हुए ऐसे विवादों के संबंध में पक्षकारों से यह अपेक्षा करते हुए लिखित आदेश देगा और वे विनिर्दिष्ट तारीख समय पर स्वयं प्लीडर द्वारा अपने न्यायालय में हाजिर हों और विवाद संबंधित विषय वस्तु वास्तविक कब्जे अपने अपने दावों का लिखित कथन प्रस्तुत करें। यानी कि साथियों, ये एक्स प्रॉपर्टी है, ठीक है, आपका कब्जा है, बी इस पे दबंगई से वो कर रहा है, अब यहाँ पे प्रशांत भंग हो सकती है, लड़ाई झगड़ा हो सकता है, गोली भी चल सकती है, ठीक है। तो क्या करेगा एसडीएम कि दोनों लोगों से कहोगा, ए और बी से, कि आप दोनों लोग लड़ाई मत कीजिए, फलानी तारीख को आप हमारे कोर्ट में आ जाइए और अपने अपने डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, दीजिए। अब दोनों को बुलाएगा डॉक्यूमेंट्स लेके, दोनों की सुनेगा और सुन के अगर जो भी इस पर पहले से काबिज है डॉक्यूमेंट सही, उसको यहाँ पे कब्जा दिलाएगा। अगर भी मान लीजिए इसका डॉक्यूमेंट सही नहीं है, या मान लीजिए डॉक्यूमेंट सही है, ए का भी सही है, बी का भी सही है, लेकिन कब्जा ए का है, तो बी बी से ही कहेगा कि भाई आप दूर रहिए, कब्जा संबंधी विवाद है, आप जाइए सिविल कोर्ट, ए का कब्जा दिलाएगा, ठीक है। और मना करेगा, हिदायत देगा कि भाई आप जो है आप कतई वहाँ पे वो मत कर देना, दंगा फसाद मत कर देना, ये पावर है, ठीक है, एसडीएम की। दूसरी बात, अगर मान लीजिए दबंगई से घुस रहा है तो आप पुलिस को भी कांटेक्ट करके बुला सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे पुलिस रुकवा देगी कि दोनों लोग शांत रहिए, एसडीएम के पास चलिए चलिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो अकस्मात कब्जा संबंधी विवाद है, तुरंत जो हो रहा है, तुरंत विवाद की यहाँ पे नौबत है, वहाँ पे कोई भी लड़ाई झगड़ा मान लीजिए कोई बड़ा विवाद हो सकता है, तो ऐसी कंडीशन में तो ये दिए गए साथियों, ठीक है, दो चीज़ें, ठीक है। अब अब मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपका किसी ज़मीन पर मान लीजिए ये प्रॉपर्टी है, इस पर कोई व्यक्ति दो साल से तीन साल से कब्जा किए है तो वो कब्जा कैसे हटवाएं, ठीक है, या मान लीजिए बारह साल से किए तो कैसे कब्जा हटवाएं। साथियों उसके लिए भी अलग-अलग नियम हैं। एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यदि कानूनी सलाह लेना चाहते हैं ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया गया है। साथियों मान लीजिए इस प्रॉपर्टी पर कोई भी व्यक्ति जो है वो कब्जा किए है, कब्जा काफ़ी दिनों से है, तो आप सबसे पहले क्या करें, एसडीएम को प्रार्थना पत्र लिखें, ठीक है, कि श्रीमान जी इस ज़मीन पर फलाना व्यक्ति जो है बी व्यक्ति वो कब्जा नहीं छोड़ रहा है, कृपया हमारा जो है सीमांकन करवा दें, ठीक है। अक्सर मान लीजिए क्या होता है, मान लीजिए उसकी ज़मीन ये है, ये ब्लू कलर से, आपकी रेड कलर की, वो कह रहा है कि नहीं हमारी यहाँ तक है और वो विवाद कर रहा है। पड़ोसी सह खातेदारक है, पड़ोसी है आपका खेत वाला या सह खातेदारक है, उसमें उसका है, तो आप एसडीएम को पत्र लिखें कि महोदय इसका जो है आप नापतौल करवा दीजिए, तो एसडीएम लेखपाल को भेजेगा, लेखपाल आएगा, नापतौल करेगा, ठीक है, और जिसकी जहाँ तक होगी सीमा निर्धारित करेगा और बी से कहेगा भाई आप इधर ही रहिए, इधर ही तक आपकी ज़मीन है, ठीक है, आपका निपटारा जो है वो हो जाएगा, चांसेस हैं, ठीक है। मान लीजिए अभी भी आपका निपटारा नहीं हुआ है, ठीक है, या मान लीजिए दूसरा कोई व्यक्ति जो है बी, जिसका यहाँ पे पोजीशन नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो उसका भी कब्जा हटवाने के लिए आप एसडीएम और तहसीलदार को एप्लीकेशन लिखें और एसडीएम जो भी एप्लीकेशन हो वो स्पीड पोस्ट से करें, ताकि ये जो है इसका यहाँ पे आपके पास वो रहे प्रूफ कि मैंने देखिए शिकायत की थी, ठीक है ना। फिर भी वहाँ पे एसडीएम लेखपाल कानून को भेजेगा और पुलिस को भेजेगा, बी को हटाएगा। मान लीजिए किसी भी तरीके से ये सारे प्रोसेस आपके फैल जाते हैं, आपका कब्जा साथियों नहीं हट पाता है, फिर भी कोई दिक्कत नहीं। फिर अब हम आपको बताएंगे सेक्शन 134 की प्रक्रिया, जो कि एक रामबाण है, आपके अवैध कब्जा संबंधी विवाद जो है वो हटेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अगर विवाद सह खाताधारक से है, यानी कि पड़ोसी खेत वाले से है, ठीक है, तो वहाँ पे 116, 117 धारा 24 की कार्रवाई करनी पड़ेगी। यदि कोई दूसरा व्यक्ति सरासर कब्जा किए, उसका ज़मीन न पास में है न कुछ है, वो कब्जा किए फिर रहा है, ठीक है, तो उसके लिए मैंने आपके लिए धारा ये डिसाइड की है बिना हक के भूमि अध्यासी व्यक्तियों की बेदखली। यदि कोई व्यक्ति बिना किसी हक के, ना उसका उसमें सहखातेदार है, ना पड़ोसी है, ना कुछ भी है, कब्जा किया है, तो बिना हक के इस पर कब्जा किया है, ठीक है, तो उस पर इस वाली धारा में मुकदमा चलेगा एसडीएम के यहाँ, ठीक है, मुकदमा चलेगा, इसको नोटिस जाएगा, राज्य सरकार को नोटिस जाएगा, ठीक है, और इसे जो है वहाँ से बेदखल किया जाएगा और वहाँ पे अच्छा खासा जुर्माना भी आपको दिलाया जाएगा। अब कई लोग प्रश्न करेंगे कि सर जुर्माना कितना होगा या इसका प्रोसेस क्या है। देखिए, मान लीजिए कोई भी व्यक्ति आपकी ज़मीन पे कब्जा किए है, आप प्रशासनिक मदद कई बार आपने मांगी लेकिन प्रशासनिक मदद कोई भी नहीं मिली, प्रशासन नहीं सुन रहा है, यानी कि लेखपाल, पुलिस वगैरह, एसडीएम नहीं सुन रहे हैं, तो आप सीधा एक सौ चौंतीस में सूट फाइल करिए जाके, ठीक है। कोई दिक्कत हो सूट फाइल करने में, ठीक है, तो आप मुझसे एडवाइस ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ठीक है। आप सूट फाइल करिए कि बी व्यक्ति हमारे कब्जा किए एक सौ चौंतीस में, तो एक सौ चौंतीस जो है इसको नोटिस जाएगा, दोनों पक्षों को नोटिस जाएगा, नोटिस के बाद कोर्ट उसे बुलाएगा, उससे भी एविडेंस मांगेगा, एविडेंस ये दे नहीं पाएगा, ठीक है, तो इसे किया जाएगा संपत्ति से बेदखल, क्योंकि धारा एक सौ चौंतीस वही प्रावधान करती है कि बेदखली के लिए बाद जो कोई भी अत्याचारी है जिसका हक नहीं है उस भूमि पे और वो ज़मीन पर लगातार कब्जा किए हुए है, तो कोर्ट हटवाएगा, ठीक है। हटवाने के साथ साथ उससे जुर्माना भी लेगा। जुर्माना होगा साथियों पाँच परसेंट प्रति वर्ष के हिसाब से। जैसे आपकी ज़मीन की कीमत है एक लाख रुपए, ठीक है, और एक साल उसने अगर किए कब्जा किए रखा तो पाँच हज़ार रुपये। अगर वो कब्जा दस साल की है तो जो भी आपका ज़मीन का सर्किल रेट है उसका आधा। यदि कब्जा वो बीस साल से की है तो जितने की ज़मीन है उतना ही उस पर लगेगा जुर्माना, ठीक है, सौ परसेंट बीस साल पे, ठीक है, और उसका कब्जा भी वहाँ से हटवाया जाएगा, ठीक है। ये स्पष्ट प्रोविज़न किए गए हैं। आप चाहें तो ये कानून ले सकते हैं, पीडीएफ के रूप में ले सकते हैं, लीगल एडवाइस भी ले सकते हैं, और उत्तर प्रदेश में अगर कोई ज़मीन खरीदे तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी करवा सकते हो आप।